अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं टॉपिक यह वीडियो का जो है कन्वर्ट मोर देन और लेस देन इंग ग्रूप डेटा ग्रूप डेटा मतलब ग्रूप डिस्टिबिशन भी बोल सकते हो आप तो आप बोलोगे सर अभी आप जो करवा रहे हो वो पहले वीडियो से पूरा हमें तो आप बोलोगे चैसा मूर्देन होता था तो आपने बूला था लूए लिमीट और लेज देन होता है मतलब कि तो आप बोलोगे सर इसमें अपर लिमिट होती है परफेक्ट यहीडैलोग आपको पकड़ करना है तो सेम वेर हम स्टार्ट करते हैं तो यहां पे हम mes with questions 40 50 50 60 70 80 और यहां पर आपको class ऐसे लिखना है नीचे सीधा जाएगा तो ऐसे भी लिख सकते हो 20 30 40 50 60 और 70 और यहां पर क्या होगा 10 10 का difference है तो 0 to 10 आ जाएगा जैसे यह point complete होगा आप बोलोगे सर अभी frequency चाहिए जैसको हम fi बोलते है तो आप बोलोगे सर frequency के लिए आपको क्या चाहिए तो आप बोलोगे सर सबसे पहले आपने arrow यहां से सिखाया था उपर से नीचे की तरफ तो पहली की frequency as it is बात में आप बोलोगे 12-5 12 कहां से लेकिया है तो यहां से 12 तो आप बोलोगे सर 7 तो अभी हम आगे लिखेंगे तो अभी आप बोलोगे सर यहां आपको लिखना पड़ेगा 16-12 कितना होगा बच्चा तो आप बोलोगे 4 अब यहां पर लिख दो 18-16 तो होगा 2 सेम वे 21-18 तो यहां होगा 3 27-21 आप बोलोगे सर जो है उससे आगे का एक आप ले रहा हो वैसे ही हो रहा है तो आप बोलोगे सर 6 सेम वे 34-27 अभी आप देखो कि यह सम नंबर 2 में क्या दिया हुआ है तो आप बोलोगे सर less than दिया हुआ है और cumulative frequency दिया हुआ है हमें क्या find out करना है तो आप बोलोगे सर हमें class find out करना है तो आप बोलोगे सर फिर से less than होता है तब हमें ध्यान रखना है क्या ध्यान रखना है कि यह जो होगी यह 20 यह upper limit होगी class की तो हम लिख उसना शुरू करते हैं, यहां 20, यहां 25, यहां पे 30, यहां पे 35, यहां पे 40, यहां पे 45, यहां पे 50, सेम यहां स्टार्ट करते हैं, तो आपको पता है, यह नीचे आएगा, 20, 25, 30, 35, 40, और उसके बाद यहां हो जाएगा, 45, आप बोलोगे सर, यहां फॉर्स्ट में कितना लिखना है, तो आप देखोगे, तो डिफ्रेंस 55 का डिफ्रेंस है, कितने का डिफ्रेंस है, 55 का तो होगा, 15 to 20, तो क्लास तो अमारे रेडी हो गए, बाद में आप बोलोगे सर frequency लिखना है, जिसको हम FI बोलेंगे, frequency के लिए आपको बोला गया था, arrow उपर से नीचे तरफ जाना है, तो पहले के लिए आप लिखोगे 20 का 20, बाद में 20 माइनस 25 माइनस 20, तो आप करोगे तो हो जाएगा 5, same way 28 माइनस 25, आप बोलोगे सर, यह जो रह रहे हो, उसके पहल 28 तो आप लिखोगे 30 माइनस 28 हो जाएगा 2, बाद में लिखोगे 33 माइनस 3, 33 माइनस 30, आंसर होगा 3, same way 35 माइनस 33 होगा कितना, तो आप बोलोगे सर 2 होगा, और 50 माइनस 35 तो होगा 15, जो हमारा FI आ जाएगा, आप बोलोगे सर, यह क्या मिला, तो हमें original class और frequency मिल गई, यहां तक आपको clear हो गया, अभी आप more than वाले topic पे आगे बढ़ेंगे, तो अभी आप देख रहे हो, सामने जो sum है, वो more than और equal to वाला है, तो आप बोलोगे सर, more than है, तो यह जो class होंगे, class का यह lower limit होगा, क्या होगा, lower limit, तो आप बोलोगे सर, class बनाना है तो कुछ इस तरह होगा, पहला 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 और 45, same way आप start करोगे, अभी आप कौन से लिखोगे, तो upper limit हो जाएगी, यहां की 10, 15, यह point ध्यान रखना है, यहां पे 20 होगी, यहां पे होगा 25, यहां पे 30, यहां पे 35, 40, 45, और उसके बाद आप बोलोगे सर, 55 का gap है, तो यहां 50 होगा, जो आपको ध्यान में रखना है, जैसे यह complete होगा, आप बोलोगे सर, frequency find out करना है, क्या नीचे से चालू करना है, तो यहां लिखो के 5, 10 माइनस 5, तो हो जाएगा 5, same way 12, अप ऐसे जा रहे हैं, 12 माइनस 10, हो जाएगा 2, same way यहां से जाएगा, तो 20 माइनस 12, होगा 8, same way 23 माइनस 20, तो होगा 3, आप देखोगे तो आगे जाओगे, तो होगा, 30 माइनस, कितना लिखना है, 23, perfect, तो 7, same way आप बोलोगे सर, अभी आगे, 38 माइनस 30, हो जाएगा, 8, आप बोलोगे सर, अब, तो यहां से लिखते है, तो 40 माइनस 38, होगा 2, और लास्ट में लिखते है, बोलोगे सर, आप कितना, बोलो, तो आप बोलोगे सर, 50 माइनस 40, हो जाएगा, 10, बच्चों यह सम आप देख लो, उसके बाद आपको प्रॉपर तरीके लिखना पड़ेगा, तब भी आपको समझ में आएगा, अदर्वाइ अभी यह क्लास और FI, ओरिजनल फिक्वंसी, ओरिजनल क्लास मिल जाएंगे, तो आप इसके बाद मीम, मीडियन, मोड जो भी पूछा होगा, टून सकोगे, अभी आप बोलोगे सर, यह लास्ट सम है हमारा, मैं कैलकुलेट करवा के, मोर्देन के दो सम करवाए, लैस के दो सम करवाए, यह हमारा दूसरा, मोर्देन का सम है, तो आप बोलोगे सर, स्टार्टिंग कहां से करना है, तो हमें लिखना है, क्लास, तो आप बोलोगे सर, क्लास में कौन सी लिमिट में लिखना है, मतलब लोवर लिमिट में लिखना पड़ता है, क्या लिखना पड़ता है, lower limit में लिखना पड़ता है तो 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400 और 450 जैसे यह होगा तो आप बोलोगे sir यहां लिख दो पहला 100, दूसरा है 150, तीसरे में लिखेंगे 200 यहां होगा 250, यहां पे 300, यहां पे 350, यहां पे 400, यहां इक 0 रहे गया था तो 450 और लास्ट में 50-50 का gap आ रहा है तो आप बोलोगे sir simple way में तो होगा 500 जैसे यह point complete होगा आप बोलोगे sir frequency find out करनी है frequency मैंने बोला था हमें नीचे से लेना है नीचे से start करना है arrow को follow करना है तो आप बोलोगे sir अब frequency के लिए arrow follow करेंगे नीचे से start करना है तो जहां लेते हैं सबसे पहले तो 10 as it is बाद में ऐसा कुछ लिखना पड़ेगा आपको 25-10 हो जाएगा 15 आगे बोलोगे sir तो अभी क्या होगा तो आप बोलोगे sir 30-25 तो हो जाएगा 5 same way यहां होगा 40-30 तो आपको आएगा यहां पे 10 बाद में लिखते हैं आप बोलोगे 45-40 तो हो जाएगा कितना बोलोगे कितना 5 perfect इसके बाद बोलोगे sir 55-45 तो होगा 10 same way आगे चलते हैं तो आप बोलोगे sir 70-55 तो कितना होगा आप बोलोगे 15 उसके बाद यहां पे जाओगे तो यहां पे बोलोगे 82-70 तो होगा 12 और आखिर में लिखा जाएगा 90-82 तो हो जाएगा 8 इसके साथ हमारा मुर्धेन वाला second sum भी complete हो गया अभी pause करके पूरा sum लिख लो और उसके बाद हम यह आपको last homework में दे रहा हूं मतलब आप food करिए doubt कुछ भी होता है तो आप comment section में लिख सकते हैं यह रहा आप इसका screenshot ले सकते हो या लिख लो तो भी चलेगा suppose आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो like share subscribe जरूर करें